हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु और आप सभी का स्वागत है माय रेसिपीज़ की किचन में। आज मैं बना रही हूँ अंडा करी, जो रेस्टॉरेंट और धाबे वाली अंडा करी से भी ज़्यादा टेस्टी है और जो हम रेगुलर अंडा करी बनाते हैं ये उससे थोड़ी डिफरेंट है और बहुत टेस्टी है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन की बेल प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। और रेसिपी पसंद आने पर रेसिपी को नीचे जो लाइक का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए बनाने के लिए शुरुआत करते हैं बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल से अंडा करी। तो यहाँ पे अंडा करी बनाने के लिए हमने शुरुआत करते हैं। तो यहाँ मैंने सबसे पहले बना लेना है पेस्ट। तो यहाँ मैंने जो लिया है एक मिक्सी बाउल लिया है, उसमें डाल दिया है अदरक, साथ में डाल देंगे लहसुन और डाल देंगे हरी मिर्च। तो यहाँ मैंने थोड़ी सी तेज़ सी हरी मिर्च ली है और डाल देंगे धनिया और पहले इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और प्याज को हम बाद में डालते हैं। तो ये अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब इसमें डाल देंगे कटी हुई प्याज और उसे भी अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पेस्ट बन के रेडी है, इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। और अब तैयार करेंगे टोमेटो प्यूरी। तो यहाँ कटे हुए टमाटर मिक्सी में डाल दिए हैं और इसे बहुत अच्छे से हमने पेस्ट तैयार कर लेना है। तो यहाँ हमारी टोमेटो प्यूरी बन के रेडी है। और अब तैयार करेंगे मसाला। तो हमने यहाँ लिया है दही और उसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर और बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी पाउडर हम बचा के रखेंगे। और अब डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, इसमें भी हम थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर बचा के रखना है। तो यहाँ हमने जितने भी मसाले लिए हैं उन सभी के थोड़े थोड़े बचा के रखेंगे। अब डाल देंगे इसमें kitchen king masala और उसका भी थोड़ा सा पाउडर बचा लेंगे। और अब डाल देंगे धनिया पाउडर और उसमें से भी थोड़ा सा बचा लिए हैं। और अब डाल देंगे लास्ट में इसमें अंडा करी मसाला और उसका भी थोड़ा सा बचा लिए हैं। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगता है ये मिक्स करते वक्त में कि इसमें थोड़ा सा पानी रिक्वायर्ड है तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। और अब डाल देंगे इसमें नमक। और अब जो अंडे हैं इसे हम थोड़ा सा जो कांटे वाला चम्मच होता है यानी फोक होता है उससे थोड़ा सा इसे गोद लेना है, ताकि हम जब इसमें मसाला तैयार करें तो वो इसके अंदर ग्रेवी अच्छे से चली जाएगी। तो अभी हमने पैन में लिया है तेल और इसमें डाल देंगे जो हमने मसाले बचा के रखे थे वो सारे इसमें डाल देना है। तो तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा जब गर्म रहता है उसी वक्त में ये पाउडर मसाले ऐड करेंगे। ऐसा करने से हमारे पाउडर मसाले हैं वो जलते नहीं हैं। तो इसमें सारे मसाले हमने ऐड कर लिए हैं और अब डाल देंगे लास्ट में थोड़ा सा नमक। और इसमें जो हमने जो अंडे हैं यहाँ पे अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और जो अंडे को हमने गोद के रखा था उसे इसमें डाल दिया है। और इसे अभी अच्छे से हमने आ, मसाले में कोट कर लेना है और इसे जब तक हल्की सी थोड़ी सी कोटिंग नहीं आती है तो इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो लगभग दो से तीन मिनट लगते हैं और इसे अच्छे से फ्राई हो गए हैं, निकाल लेते हैं। और अभी सेम तेल में हम ऐड करेंगे और थोड़ा सा तेल।
तो जितना हमने शुरू में लिया था उतना वापस लिया है और यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म था तो इसमें डाल देंगे हम खड़े मसाले। तो मैंने तेज़ पत्ता डाल दिया है, यहाँ पे स्टोन फ्लावर डाल दिया है, इलायची, लौंग, दालचीनी और मसाला इलायची और थोड़ी सी जावित्री डाल दी है। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये अच्छे से तड़क गए हैं। तो इसमें ऐड करेंगे हमने जो अनियन का पेस्ट तैयार किया था वो, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें डाल देंगे ज़ीरा, थोड़ा सा नमक और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लगभग इसे एक से दो मिनट तक के अच्छे से भून लेना है। और जब ये अच्छे से भुन जाता है, इसमें ऐड करेंगे Tomato प्यूरी। और यहाँ पे हमने ये सभी कच्चे मसाले लिए थे तो इसलिए इसे फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। तो इसे अच्छे से जब तक कि तेल ऊपर नहीं आता है तब तक कि इसे अच्छे से भुन लेना है हमने। तो लगभग इसे तीन से चार मिनट लग जाता है भुनने में। और आप देख सकते हैं इसके ऊपर अभी ग्रेवी के ऊपर अच्छे से जो तेल की परत है वो आ गई है। अब इसमें ऐड करेंगे हमने जो कर्ड वाला यानी दही वाला जो मिक्सचर तैयार किया था वो, और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अभी इसे भी लगभग हम तीन से चार मिनट तक के अच्छे से पका लेना है। तो यहाँ पे सभी मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी, और कसूरी मेथी डालने के बाद में इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और वापस इसे एक से दो मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ बिल्कुल अच्छे से पक गया है और यहाँ आप देख सकते हैं हमारे जो ग्रेवी है बहुत अच्छे से कुक हो चुकी है। अब इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी आप अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार ऐड करना है, आपको कितनी ग्रेवी पतली रखनी है या थिक करनी है ये आप पे डिपेंड है। और अब जब हमारा जो ग्रेवी है अच्छे से बॉईल हो गई है, इसमें ऐड कर देते हैं हम अंडे, और जितना भी अंडे का वो तेल रहता है उसे भी ऐड कर देंगे। साथ में ऐड कर देंगे हरा धनिया और थोड़ा सा गर्म मसाला, और इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स और दो मिनट तक के अच्छे से पका लेना है इसे। तो ये मस्त तरीके से बॉईल हो गई हैं, तो बन के रेडी है हमारी बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल अंडा करी। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। रेसिपी पसंद आने पे लाइक का बटन प्रेस करना ना भूलें। Thank you for watching.